Hello friends, welcome to our channel Nisha study point. Guys, आज हम करने वाले हैं Pearl S. Buck द्वारा लिखी गई एक स्टोरी the refugee. Refugee होता है शरणार्थी, जो कि किसी रीज़न की वजह से अपने जो जगह है, घर है, गाँव को छोड़कर दूसरी किसी साइड चले जाते हैं, स्टेट्स में चले जाते हैं, वो होते हैं रिफ्यूजी। Pearl S. Buck का जो बोर्न है वो हुआ था 26 जनवरी 1892 में हिल्सबोरो में, वेस्ट वर्जीनिया में, यूनाइटेड स्टेट्स में। और उनकी जो डेथ है वो हुई थी 6 मार्च 1973 में डैनबे में, वेरमोंट, यूनाइटेड स्टेट स्टेट्स में। और उनको जो दो अवार्ड भी मिले हैं, पहला है पुलित्जर प्राइज़ फॉर फिक्शन के लिए और जो सेकंड है वो है नोबेल प्राइज़ इन लिटरेचर। तो शुरू करते हैं इस स्टोरी को, the refugee. ये चीन के जो फार्मर्स हैं उनकी बहुत ही दुख भरी जो स्टोरी है और वो बाढ़ की वजह से अपने घरों और ज़मीनों को छोड़ने पर मजबूर हो चुके हैं और अब वे जो देश की नई राजधानियाँ हैं उसकी तरफ चल चल चुके हैं और उनको वहाँ पे सीवरों में रहना पड़ता है, जो कि वहाँ पर मतलब बहुत ही गंदे सीवर हैं। और ऐसा लग रहा है उनको कि एक ही मिनट में उनकी जो दुनिया वो बिल्कुल बदल गई है। और पहले वो अपने गाँव में बहुत खुशी खुशी जीवन जी रहे थे, लेकिन अब उन्हें मुसीबतों का सामना करना पड़ रहा है। उनको ऐसा लगता है कि जो मुसीबत का पहाड़ ही उन पर टूट आया है। अब वो शहर की तरफ आ गए थे तो उनको वहाँ पर नई नई चीज़ें देखने को मिल रही थी, मोटर गाड़ियाँ और और भी बहुत सी ऐसी चीज़ें जिनके बारे में उन्होंने पहले कभी सुना भी नहीं था। और ऐसा लग रहा था कि मानो वो कोई सपना देख रहे हों। लेकिन उनके सामने की सबसे बड़ी मुसीबत ये थी कि अब वो अपना अपनी जो आजीविका वो कैसे चलाएं, उन क्योंकि उनके पास अब खाने पीने के लिए पैसे नहीं थे और उनके बच्चे और वो भूख से बहुत मर रहे थे और वो बस अपने पेट भरने के लिए कुछ ना कुछ करने के लिए सोच रहे थे। तो जो सारा जो स्टेट है, सारा जो नगर है वो रिफ्यूजी से भरा पड़ा था, सारी सारी तरफ शरणार्थी शरणार्थी थे। तो सारी जगह भीड़ भाड़ भीड़ भाड़ वाला इलाका हो गया था। और अब वे छोटे छोटे जो दुकानें होती हैं उन पर भी काम ढूँढने के लिए जाने लगे थे। और इससे क्या हुआ कि जो दुकानदार है वो उनको फटकारने लगे थे, उनको गाली गलौज करते कि ऐसे ऐसे भिखारी जैसे लोग हमारी दुकानों पर आ जाते हैं, ऐसा ऐसा उनको सहन करना पड़ रहा था। और कई लोगों को तो रिक्शा चला चलाने पर भी मजबूर होना पड़ा। और और बहुत से लोग उनमें से ऐसे भी थे जो कि किसी भी किराए पर रिक्शा चलाने चलाने के लिए राज़ी हो जाते थे। और जो इससे पहले जो रिक्शा चला रहे थे अब उनको कोसने लगे थे कि इनकी वजह से हमारा जो भाड़ा है वो कम हो गया और हमारे जो सवारी है वो भी बहुत कम हो गई है।
कई बच्चे और बूढ़े लोग भीख मांगने पर मजबूर हो गए थे, हर प्रकार के छोटे मोटे काम करने लगे थे और उनकी वजह से जो कामों की जो कीमतें हैं, उनका दाम बिल्कुल कम हो गया था। इन्हीं बेघर हुए लोगों में से एक किसान भी था, जो कि बहुत बूढ़ा था और उसके जो बेटा और जो बहू है, वो बाढ़ के कारण, बाँध बाँध टूटने के कारण वो वहाँ पे मर गए थे। तो उनका जो एक पोता है, वो ही बचा था। तो वो बूढ़ा अपने सिर पर बोझ उठाए हुए था और वैसे अभी देखे तो उसकी काम करने की उम्र भी नहीं थी, जो कि बहुत बूढ़ा हो गया था और चेहरे पर झुर्रियाँ थी, कमर में, कमर से झुका हुआ था और वो बहुत हाँफ भी रहा था। और अब वो बहुत ही थक चुका था तो उसने अपने जो सिर पर उठाया हुआ बोझ है वो धीरे से ज़मीन पर रख दिया और धड़ाम से ज़मीन पर बैठ गया। अब वो ज़मीन पर बैठता ही है कि उसके पास एक फटे पुराने कपड़े पहने हुए एक छाबड़ी वाला आता है, जो कि नूडल्स बेच रहा होता है। जो वहाँ पर आता है और उस बूढ़े के पास ही खड़े होकर नूडल्स बेच रहा होता है और बड़ी बड़ी लंबी लंबी आवाज़ें लगा रहा होता है, नूडल्स ले लो, नूडल्स ले लो, ऐसे बोल रहा होता है। अब तभी वहाँ पर एक आदमी रुका जो कि वहीं से पास से गुजर रहा था और उसने उस बूढ़े इंसान को देखा और कहा, हे भगवान भगवान की कसम, आज मेरे पास देने को कुछ भी नहीं है। अब वो जो राहगीर है, वो उस बूढ़े को भिखारी समझ रहा है कि इसको पैसे देने होंगे, लेकिन वो दया खाकर उसके परिवार के लिए कमाया हुआ जो कल के लिए पैसे हैं, धन है, चांदी का एक सिक्का है, वो उसको देते हुए कहता है कि यदि मेरा खुद का बाप भी ऐसे होता तो उसको मैं ये अपनी कमाई दे देता। और फिर उसने अपनी जेब टटोली और वहाँ से एक सिक्का निकाल कर उस बूढ़े इंसान को देने लगा और कहा कि लो बाबा, इससे नूडल्स खा लो। अब वो बूढ़ा उस इंसान से कहने लगा कि श्रीमान जी, मैंने आपसे भीख नहीं मांगी है, लेकिन ये सही बात है कि हमारा जो परिवार है वो भूखा मर रहा है, लेकिन हमारे पास अच्छी सी ज़मीन है जिस पे हम खेती करते थे और बाढ़ आने की वजह से वो खेती भी हमारी ख़राब हो गई है, फसल ख़राब हो गई है, इसी वजह से हमें भूखा मरना पड़ रहा है। और हमारे पास बीज के दाने भी नहीं है जिससे हम अब नई फसल उगा सकें, क्योंकि हमारे जो बीज का जो दाना है वो भी हम खा चुके हैं। तो फिर वो आदमी उसको दो सिक्के दे देता उस बूढ़े इंसान को और आगे चला जाता है। अब जो छाबड़ी वाला होता है वो उससे पूछता है, बूढ़े इंसान से पूछता है, बाबा क्या मैं आपको नूडल्स दे दूँ? और जो आवाज़ें लगाता है उसको, बाबा आप कितने नूडल्स खाओगे?
अब उसने अपने जेब में देखा तो उसको वहाँ पर एक नहीं बल्कि दो सिक्के मिले, एक चांदी का सिक्का और एक तांबे का सिक्का। अब वो बोला, बेटा मेरे लिए बस एक छोटा प्याला नूडल्स ही दे दो। तो अब वो बूढ़े इंसान से पूछता है कि बाबा क्या आप एक ही प्याला खाएँगे, बस इतना ही खाएँगे? ऐसे हैरानी से पूछता है। फिर वो बूढ़ा कहता है कि नहीं, ये ये भी मेरे लिए नहीं है। तो अब वो छाबड़ी वाला है वो मतलब हैरानी से देखता कि कि ये किसके लिए ले रहा है, ये तो अकेला ही है, इसके साथ ना तो कोई है। तो फिर वो देखता है कि इंतज़ार करता रहता है कि उससे उसका जो प्याला वो कौन खाएगा। तो उसने वो प्याला तैयार करके उस बूढ़े इंसान को दे दिया। अब वो बूढ़ा इंसान अपना जो टोकरा है उसके पास आकर बैठ जाता है प्याला लेकर। फिर छाबड़ी वाला उसको देख रहा होता है कि अब ये क्या करेगा। तो उस टोकरी में से एक छोटा सा बच्चा, बच्चे का चेहरा दिखाई देता है जो कि बहुत ही मुरझाया हुआ होता है, ऐसा लग रहा होता है मानो कि वो लड़का मर चुका हो। और अब जो बूढ़ा इंसान है उसने उस प्याले को उठाया और बच्चे के मुँह पे लगा दिया। अब जो बच्चा वो धीरे धीरे नूडल्स खाने लगा और ज़ोर ज़ोर की आवाज़ें उसके खाने से निकल रही थी। अब बच्चा खाना खाकर, नूडल्स खाकर सो गया था। उस कटोरे में थोड़े से दाने लगे हुए थे नूडल्स के, तो बूढ़े इंसान ने वही साफ़ करके खा लिए और फिर अपने आप को सेटिस्फाइड कर लिया। और वो छोटे बच्चे को सुला रहा था, लो मेरे लाल सो जाओ सो जाओ, ऐसे ऐसे वो बोल रहा था। तो फिर जो छाबड़ी वाला है वो बूढ़े इंसान से पूछता है, क्या ये आपका पोता है? तो फिर वो जवाब देता है, हाँ ये मेरा पोता है और इसकी जो माँ और पापा हैं, यानी कि मेरे बहू और बेटा हैं, वो बाँध टूटने की वजह से बाढ़ आने से खेत में ही मर गए थे। तो अब जो छाबड़ी वाला है वो कहता है कि बाबा आपके पास तो एक और सिक्का है, तांबे का सिक्का और है, आपने मुझे चांदी का सिक्का ही दिया है, तो इस तांबे के सिक्के से आप नूडल्स ही खा लो, मैं आपको नूडल्स दे देता हूँ। लेकिन जो बूढ़ा इंसान है वो उसको मना कर देता है और कहता है कि ये मैं बीज लेने के लिए बचा के रखूँगा, अगर इसको भी मैं खा लूँगा तो फिर बीज लेकर मैं अपनी ज़मीन पर क्या बोऊँगा। अगर मैं मर भी गया तो जो फसल है, जो बीज मैं उस पर बोऊँगा खेत में, उससे जो फसल होगी वो मेरे बेटे के काम आएगी। इस पर जो छाबड़ी वाला तो हैरानी पूर्वक देख रहा होता है कि बूढ़ा इतना सोच रहा है उसके पोते के बारे में। फिर जो बूढ़ा इंसान वो कहता है कि अगर तुम्हारे पास ज़मीन होती तो तुम तुमको पता लगता कि ज़मीन पर बीज बोना कितना ज़रूरी होता है। अगर इस बार उन्होंने फस, फसल नहीं उगाई तो अगली बार फिर से उनको भूखा मरना पड़ेगा, जैसे वो अब मर रहे हैं। और इतना कहकर वो बूढ़ा इंसान टोकरे को अपने सिर पर उठाकर लड़खड़ाते हुए आगे चल दिया।